येलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जीव बिग्यान से सम्मंदित आपको बता दें पिछली लेक्चर में हम लोग ने क्या-क्या पढ़ना है विसाई बस तू देख चुके थे जीव बिग्यान में फर्ष्ट लेक्चर में देखते हैं हम लोग वनस्पती बिग्यान बोटनी के जनक कौन थे थीव फेस्टस बोटनी सब्दी की उत्पत्ती किस वासा की सब्द से हुई आपको बता देना है ग्रीक हिस्टोरिया फिलांटरम पुस्तक के लेका कौन है थीव फेस्टस वह बिग्यान जिसका संबंद जीव धारियों के अध्धिन से ह पुता क्या कहलाती है जीव धिग्यान ठीट परियावन के अध्यन जीव धिग्यान की किसाखा के अंतरगत किया जाता है परियावन का फारिष्टिति की के अंतरगत फूलों के संबर्धन के विग्यान को क्या कहते है फिलोरी कल्चा डेंडोलोजी का संबंद किस से है तो आपको याद रखना है जाड़ियों के अध्यन से औस्पों का अध्यन क्या कहलाता है एन्थुलोगी कि जीवास्म वनस्पति विज्ञान में किसका अध्यन किया जाता है जीवास्मों का ठीक आँगे बात करते हैं वनस्पति विज्ञान की साखाएं देखते हैं एक ग्रु एस्टोलोजी किसे कहते हैं तो आप लोगों को याद रखना है घासों का ध्यन एवं पालन होता है इसमें एनाटोमी आंत्रिक सरचना का ध्यन होता है एन्थोलोजी में पॉस्पों का अध्यन होता है वेक्टिरियोलोजी जीवानों का अध्यन किया जाता है इसमें बायोलोजी बायोफाइटा का अध्यन होता है कैसी डियोलोजी पादब में रोज रोग जन्यगाठों पादब कैंसर का अध्यन किया जाता है साइटोलोजी कोशीकाओं के अध्यन किया जाता है डेंडोकॉनोलोजी ब्यक्षेओं की आयू का अध्यन किया जाता है डेंडोलोजी फ्रक्ष एवं जाडियों का अध्यन किया जाता है एकोलोजी पौधों का वादावेण से संबंद का अध्यन किया जाता है इकोनोमी एकोनोमिक बोटनी आर्थिक महत्य के पौधों का अध्यन किया जाता है एम्बियोलोजी योगमों को कि निर्माड निसेशन और भूर के भी परीवर्धन का द्धियन किया जाता है इसमें क्रेट एथेनो बोटनी तो ये इसमें आदिवासियों के द्वारा पादप के उपयोग का द्धियन किया जाता है इवो लिवसन इसमें सजीवों के विकास के पिक्रम का द्धियन किया जाता है फिलोरी कल्चर सजावटी फुस्पों का संबर्धन एवम अद्धियन किया जाता है होरश्टी बनों का द्धियन किया जाता है Genetic Engineering में किंतिम जीन का निरमाड एबम इस्थानारंतन का अध्यन किया जाता है तो एजनेटिक अनुबानसिक्ता एबम बिमिनताओं का अध्यन किया जाता है Gerontology आयू के साथ जीवों में होने वाली परीवर्तनों का चैन होता है हेरी डेटी तो पित्तक लक्षों के संतत्ती में पहुचने का अध्यन होता है इसमें ठीक है लाइकेनोलोजी लाइकेंस का अध्यन होता है ठीक है याद रखो प्रेद लेमनोलोजी जीलों तथा अलबड़ी है जलिये पादपों का अध्यन होता है माइक्रोलोजी कबक या फपूंद का अध्यन किया जाता है माइक्रोफिलाजमोलोजी इसमें माइक्रोफिलाजमा का अध्यन किया जाता है फ्रेल लेमेटोलोजी इसमें लेमेटोडस का पात्पों के साथ सम्मंद का अध्यन किया जाता है एक ग्रोल नॉमी फसली पात्पों का अध्यन होता है इसमें सेल्वी कल्चर वनिय वैक्षों तथा उनके उत्पादों का सम्मर्धन वा अध्यन किया जाता है फेलियोलोजी फेलियो बोटनी पादप जीवास्पों का अध्यन किया जाता है Phelionology, पराकड़ों का अध्यन किया जाता है, इसके तैट, Phethology, पादप रोग उनके उचार का अध्यन किया जाता है, Phedology, मिर्दा सम्बंदी अध्यन किया जाता है इसकी अंतरगात, Phedology, फेरासीटोलोजी पोसीता तथा परजीवियों के संबंद का अध्यन किया जाता है फाइकोलोजी सेवालों का अध्यन किया जाता है फार्मोलोकोलोजी औस्दिये पादकों का अध्यन किया जाता है Physiology, बेभिन ने पादक जैविक क्रियाओं का अध्यन किया जाता है Pomology, फलों का अध्यन किया जाता है Terriodology, Terridophitis का अध्यन किया जाता है Phytogeography, पौधि के वित्रण एवं उनके कार्डों का अध्यन किया जाता है Space biology, अंतरिक्ष और वायूमंडल में इस्तित्पादपों का अध्यन किया जाता है Spermology, बीजों का अध्यन किया जाता है Taxonomy, पादप बर्गी करण का अध्यन किया जाता है ठीव आंगे बात करते है वनस्पती सम्मर्दन से सम्मदित विज्ञान की साखा को क्या करते है Hortical culture वनस्पती विज्ञान की वैसाखा जिसमें सहवालों का अध्यन किया जाता है क्या कहलाती है Phycology Salvy culture में किसका बढ़न होता है बनों के विकास का Spermology में किसका अध्यन होता है बीजों का Agro-Stology में किसका अध्यन होता है गहासों का Phyrology में किसका अध्यन होता है भूमी का अनुवांसिकता इबन विमिनिता के वारे में जानकारी देने वाले वनस्पती विज्ञान की साखा को क्या करते है अनुवांसिकी अनुवांसिकी पौधों की नाम देने वाला विज्ञान क्या कहलाती है वर्गिकी फलों का अध्यन क्या कहलाता है पॉमोलोजी पराग कड़ों का अध्यन क्या कहलाता है पेलीनोलोजी संसार्म पौधों की वितरन का अध्यन क्या कहलाता है फाइटोजियोग्राफी साख सब्जी उत्पन करने वाले पोदों का अध्यन क्या कहलाता है आलेरी कल्चर वार्षिक वलेओं का अध्यन क्या कहलाता है डिंडो कोनोलोजी सजावटी व्यक्षित तत्हा जाडियों के संब्धन से संब्धन क्या कहलाता है आर्वोरी कल्चर फोधों के आंतरिक सरचना का अध्यान क्या कहलाता है? स्तारिरिकी माईक्रो लोजी में किसका अध्यान किया जाता है? कवक का एक गुरोफ और श्टीम से क्या तात्व है? कृसिवर के साथ उसी भूमी पकर काश्टिये वारेमासी गहास 1280 ब्येक्च लगाना प्रजीव द्रव्व के पित्थक करन एवं सेयोजन से सम्मंदित वनस्पति की साखा क्या कहलाती है टिसू कल्चर आदिवासी द्वादन पात्पों के उपियों काध्यन किस साखा के अंतरगत होता है तो आपको रखना है एथिनों बॉटनी सोप्ष में जीवूं का अध्यन किस के अंतरगत होता है माइक्रो वाइलोजी सजीव को में कारवन कारुनिक पदार्थों का अध्यन किस के अंतरगत किया जाता है वायो केमिश्ट्री फल सबजीयों तथा उद्यान पाध्वों का सम्भर्दन बाध्ध्यन किसके इंतरगत होता है हौटी कल्चर विविन ने विकरणों का पाध्वों पर फिरभाव तथा उत्वरी वतन का द्यान किसके इंतरगत किया जाता है रेडी एसन बाइलोजी अनुवांसिकी का पिता किसे कहा जाता है जी जे मैंडल पाधप रोग विग्यान के जनक कौन है ये बटलर पाधप क्रिया विग्यान के पिता हमाय किसे कहते है इस्टीपन हैल्स कबक में पोसंड किस पिकार का होता है आउसोसंड द्वारा जेली फेस तथा हाइड्रा किस बरग के है वह आपको याद रखना है मैटा जोगा कबक की कोश्का भीती किस की बनी होती है काइटिन सभी प्रोकेरियोटिक जीव अथा जीवाडू आदी किस बरग में रखे जाते हैं मौनेरा पौधहों पौधे जो नमक कि मिटी में एकते हैं क्या कहलाते हैं है हेलोफाइट साइटोलोची में किस का अध्यन होता है कौशी काओं का जीवीत ुझी जीवाज में किसे कहते हैं आर्की वेक्ट्रिया जीवाडू में DNA के अतरिक कौन सा अनुवासिक पदायत होता है पिलाजमेड एक कौसिय सुनहेरे फीले सेवाल को क्या कहते हैं डाइटम ये विज्ञान सब्द का प्योग सबसे पहले किसने किया लैमार्ग ट्रेवीन रेनस ने वनस्पति जगत का एंपिया फीविया बरक किसे कहते हैं बाय फाइटर्स वरक का सबसे बड़ा प skirts सबसे बड़ा कौन सा है डार प्रम किस है फण में किस बरक का उधार है ठीुभाइटर भज्री सी अचिक अब देखते हैं बात करते हैं हम लोग किक कुछ जीबधार्यों के बिज्ञानिक नाम मनुस का होमो सीपियन्स, मैड़क का राना टेगरीना, बिल्ली का फिलिस डॉमिस्टी का, कुत्ता का कैनिस फैमिली रिज, गाय का बॉस अंडिकस, मक्खी का मॉस का डॉमिस्टी का, आम का मैंगी फैरा अंडिका, धान का ओरेजा सतीवा, यहूं का, ट्रेटी कम, एस्टी वम, मतर का, त्रेसम, सेटी वम, चना का, सीसर, रिटीनम, सरसोय का, बरसी का, कम, पेस्ट रीज, ठीक है, तो चलिए यह था फहला लेक्चर हमारा, जी बिग्यान का, अगली लेक्चर में बात करेंगे, पाधब जगत का बर्गी करण देखेंगे, ठीक है,